परवलिश आज मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ कहानी के माध्यम से बताता हूँ आप इसको जरा गौर से सुनियेगा और समझियेगा मैं क्या बताना चाहता हूँ इसके बात चोटी है परन्तु ये आपके जीवन में बहुत माईने रखती है ये फैमिली के लिए भी आप अपने परिवार में इसका उपियो कर सकते हो आप अपने बिजनस में इसका उपियो कर सकते हो आप अपने जीवन के किसी भी पहलू में इसका उपियो कर सकते हो और जीवन की सुरुआत यहीं से होती है जीवन की जो सरुवात है वो यहीं से होती है समाज की सोच की जो सरुवात है वो यहीं से होती है और वो चीज क्या है वो मैं आपको बताता हूँ एक कहानी के माध्यम से मैं आपको क्लियर गर देना चाहता हूँ वो कहानी के वाद क्या है आपको सुनाता हूं आप इसको ध्यान से सुनिएगा थोड़ी देर के लिए आप सालिंट हो जाईए गए और मुझे सुनिएगा एक कुत्ता कि अपभचे को पालता है और एक शेर अपने बच्चे की परवरिश करता है पालने और परिवरिष करने में अंतर होता है पालना एक अलग चीज होती है परवरिष करना एक अलग चीज होती है पालते तो कुट्ते हैं परन्तु शेर जो हैं अपने बच्चों की परवरिष करता है पालना हर किसी को आता है परंतु परवरिश करना बहुत कम लोगों को आता है हम परवरिश को अपने दूसरा नाम दे सकते हैं जो हम अपनी भाषा में कहते हो हम अपनी भाषा में कहते हो उसे कहते हैं संसकार संसकार का दूसरा आर्थ है शिक्षा शिकसा से संसकार आते हैं, जैसे सिकसा मिलेगी वैसे संसकार आएंगे, जैसा आपको knowledge मिलेगा वैसे आप business में perfect होगे, information सबसे ज़रूरी चीज होती है, यह दिया आपको business में right information मिलती है, तो आप success हो जाओगे, और wrong information मिलती है तो आप down हो जाओगे और कुछे लोग down होने के बाद में भी रुकते नहीं आगे बढ़ते रहते हैं उनको मेरा सलाम है परवरिश और परवरिश और पालन एक पालना होता एक परवरिश होती है आज बहुत सारे माता पिता अपने बच्चों को पाल रहे हैं ना कि उनकी परवरिश कर रहे हैं यदि आप अपने बच्चों को पालते हैं तो आपके बच्चे का भवश्य क्या होगा यह बताना बहुत मुश्किल होता है लेकिन आप अपने बच्चों की परवरिश करते हैं उनमें संसकार डालते हैं तो आपके बच्चों का भविष्य 100% रोजवल होगा आप यदि अपने बच्चों को पालते हैं तो आपके बच्चों के जीवन में सकसेज का महत्व जीरो हो जाता है और येदि आप अपने बच्चों की परवरिश करते हैं तो आपके बच्चों के जीवन में सक्सेज का जो परशन होता है वो होता है 95 या 99 परसेंट सक्सेज हो सकते हैं कि 90 परसेंट पक्का सक्सेज होगे कामियाब होगे एक कहानी में आपको सुनाता हूं एक बार एक जोड़ा शेर का जोड़ा जंगल के रास्ते से जा रहा था उसके साथ में उसका एक बच्चा था और आगे एक नाला आया तो शेर ने कहा कि उस बच्चे से कहा कि आप इस नाले को कुद के पार लगा दो कुदो और सलांग बारो और इस नाले को पार करो बच्चा घबरा गया और पिछे अगहाड़ी गया शेर ने जोड़ खीच के एक तमाच आमारा उसको शेरनी ने बोला ये क्या कर रहे हूँ बच्चा अभी तक चोटा है समझता थोड़ा ये उसने कहा कि ये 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 चोटा नाला पाल नहीं कर सकता आज तो भविश्य में ये कभी भी जंगल का राजा नहीं बन सकता और कोई भी जूंड में आकर इसे मार देंगे इसे खा जाएंगे इसको आगे नहीं बढ़ने देंगे भेडियों के जूंड यदि आये इसके सामने तो ये क्या करेगा तो यह जो है आगे जाकर जंगल का राजा नहीं बन सकता और यह भी हो सकता है कि यह मेरा खूनी ना हो यह किसी और का बच्चा हो चाहिद भेड़ी एका हो मेरा थो ही नहीं सकता क्योंकि मेरे जैसा होने में मेरा दम में मेरी ताकत है मैं जंगल का राजा हूँ और मेरे बच्चे को भी ऐसे ही ताकतवर बनना होगा ताकि वो जंगल पर राज कर सके और यदि आपको भी अपने बिजनस में कामियाब होना है और अपने बच्चों को बिजनस में कामियाब करना है तो आपको भी पहले जंगल का राजा बनना होगा, और जंगल का राजा बनना इतना मुश्किल नहीं है, जंगल का राजा बन सकते हो अपने experience से, अपने अरुभवों से, खुद को दाओ पर लगाओ, खुद की जिंदगी को दाओ पर लगाओ, परंतु अपनी family से हट कर, ना पड़ जाओ बस, तुम खुद उसमें डूब जाओ, अपनी family को उसमें involvement करो, कभी भी, business में family को involvement नहीं करना चाहिए, अपनी तरफ से तुम अपना 100% कामियाभी तुमें मिलेगी, और जो तुम सीखते हो, जो तुम समझते हो, जो तुमें अपनी जीवन का जो experience होता है, व आप घर लोडते हैं, तभी अपने बच्चों के साथ बैटो, time करो, उनके साथ थोड़ा time बिताओ, और उन्हें बताओ अपने जीवन के बारे में, उन्हें अपने जो भी आपके साथ घरता है, अच्छा घरता है, बुरा घरता है, वो अपने बच्चों को बताओ, ताकि वो गलती, ये बिल्कुल ना करें, बहुत से माबाप होते हैं, जो घबराते हैं कुछ बताने के लिए, अपने बच्चों को negative कुछ भी नहीं बताना है, positive का मतलब ये है, कि जो आपके साथ real में हुआ है, वही बताना है, समझ गए न, यनिकी, जो reality है, वो अपने बच्चो को बताने है, इसका मतलब ये नहीं है, कि आप अपने पारावरिक जीवन के बारे में बता दो, अपनी पती-पत्नी के बीच में जो भी relation है, वो बता दो, नहीं, sexual activity से अपने बच्चों को जितना हो सके, उतना दूर रखना चाहिए, सबसे important चीच ये होती है, कि sexual activity से अपन इस चीज में पढ़ते हैं, तो साइज उनका जो समय है, वो किसी और चीज की तरफ निकल जाएगा, उसका ज्यादातर वक्त है, गलत चीजों में चला जाएगा, negativity, negativity का मतलब मेरा एक ही है, बस, इसको बोलते है, sexual activity, उसको ही मैं negativity बोलता हूँ, negativity बोलता हूँ, बच्चों क मेरे ख्याल से यह एक ही negativity है, जिसको मैं कहता हूँ, sexual content, यही है, दुसरा कुछ negativity नहीं है, यही हमारे मुझे कोई मारता है, तो मेरे लिए यह negative नहीं है, मेरे लिए positive है, ठीक है न, तो negative का मतलब यह एक ही चीज होती है, कि अपने time से पहले किसी भी चीज का पता चल जाना, या पिर किसी को बता देना, और वो भी ऐसी वस्तु जिस से उनका नुक्सान हो सकता, वो negative है, वो गलत है, समझे न, अपने time आने से पहले कुछ ऐसी चीज बताना, जो सामने वाले के लिए घातक हो, गलत हो, सामने वाले का बुरा हो सकता है, तो वो मेरे हिसाब से एक negativity है, समझे, तो इसको मैं negative मानता हूं, दूसरी की चीज को मैं negative नहीं मानता हूं, दूसरा अच्छा या बुरा, यह कुछ नहीं, इसको negativity नहीं है, यह तो हमारा जीवन का experience है, जो हमारे सामने आता है, हमारी जीवन की जो सुनोती है, वो हमारे सामने आती है, इसलिए अपने जी गाइड करना है, उसकी परवरीश्करमी है, और यही बात आप बिजनस में अप्लाई कर सकते हो, बिजनस में आप अप्लाई इसको ऐसे कर सकते हो, कि जो भी आपके साथ information हो जो आपके पास information हो यदि मुझे में आपको कोई कमी दिखती है या गलती दिखती है तो आप मुझे बता और मुझे आप में कोई कमी दिखती है कोई गलती दिखती है तो मैं आपको बताता ही हूं प्रंतु कुछ लोग जो होते हैं वह मैं उनको बात करता हू हूं उनको कुछ बताता हुआ तो वह समझ लंगते है कि तुम मेरी बुराई कर रहे हो अरे बुराई ही नहीं होती भाई बुराई नाम की कोई चीज होती है फिर तुम कहते हो कि नई तुम तो मेरी चुगली कर रहे हो हो वह कौशते रहे हो उनसे बल्कि यह सीखो कि जो सामने वाला मुझे बता रहा है क्या वो गल्ती मुझमें है और नहीं है तो वो ऐसे काम ऐसे नहीं, वो कहा मैसा नहीं, काम ऐसा नहीं, वो काम ऐसा नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे करो, इसको ऐसे नहीं, ऐसे करो, तो आप समझो, मुझे समझने की कोशिश करो, कि जो मैं कह रहा हूं, वो क्यूं कह रहा, जब आप मुझे समझ जाओगे, तो आपको रियल में पता चलेगा, कि इसके पीछे भी कुछ मकस मकसद था और यह मकसद जब आपको पता चलेगा तो आपके जीवन में एक अलग अनुपव पैदा होगा एक अलग आपको नौलेज मिलेगा की जब अपने आपको कोषते हैं तो ये कभी उनका बुरा मतमानना भले वह तुमसे नफरत करनते हैं फिर तुमें कोष्ते हैं तो भी बुरा मतमानना और उसे गलत मत समझ कोई आपको यह निदी और यह कोई बता रहा है आपको कोई advertisement दे रहा है कि आपको ऐसे नहीं ऐसे करना है तो उसकी बातों को समझना चाहिए कहीं न कई उसकी बातों में दम होगा कहीं न कई उसकी बातों में ऐसी आपको information मिलेगी जो आपके लिए जरूरी होती है आपको कुछ सीखने को मिलेगा, आपको कुछ नया experience मिलेगा, कुछ बाते जो होती हैं, वो हमें बहुत देर से समझाती हैं, परन्तु अपने दुस्मन भी कभी-कभी अपने को सही रास्ते पर लाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि मैं इनके साथ रियल में एक सही बंधन या पर सही सम्मंद रखना चाहता हूं, वो ऐसा चाहते हैं, परन्तु कभी-कभी हम लोग जो हैं, अपने घमंड में इतने चूर हो जाते हैं, कि उसको समझने के बजाए उसको इग्नोर कर देते हैं, और ये चीज हमें बहुत मुश्किल पढ़ती हैं, और ये इग्नोर करना सबसे बुरी आदत है, इग्नोर मत करो, किसी को भी इग्नोर मत करो, इग्नोर कभी मत करो, इग्नोर करने से क्या होगा, कुछ नहीं होगा, बस सामना करो, हर चीज का सामना करो, चुनोती हो, उसका सामना कर सामना करने से ही समस्या का समाधान हो सकता है ना कि उसे इगनोर करने से यदि तुम से कोई रूटा है तुमारे नजदी का है तुमारे पास का है तो उसे तो बिल्कुल कभी इगनोर मत करना कभी मत करना, अगर तुम्हें लोग कुछ कह रहे हैं, कि यह गलत है, यह नहीं करना चाहिए, तुम्हें गालियां पड़ रही है, तो उसके बारे में तुम्हें सोचना चाहिए, कि वो क्यों कह रहे हैं मुझे, ऐसा इसमें क्या गलत है, कभी-कभी हमें, जो गलत होता है, व वो आपकी काम्याबी से बिल्कुल भी नहीं जलता है, कोई आपकी काम्याबी से नहीं जलता है, कोई भी नहीं जलेगा आपकी काम्याबी से और ना कभी कोई जलता है, बस वो आपको कुछ आपकी कमिया है, जो आपको याद दिलाना चाहता है, आपको बताना चाहता है, कि आ आप इस कमियों को ठीक करो यदि आप इस कमियों को ठीक करते हो तो और आप अच्छे से निकरोगे आपकी यह गलतिया है यह गलतिया आपको बरबाद कर देगी बरबाद नहीं कर देगी तो समाज को बरबाद कर देगी लोगों के विचारों को बरबाद कर देगी लोगों की सोच को बरबाद कर देगी लोगों के जीवन को बरबाद कर देगी कहीं न कहीं आपकी गलती किसी नी किसी लोग किसी नी किसी मनुष्य के लिए प्रॉब्लम पैदा कर सकती है इसलिए अपने जीवन में हमेशा पॉजिटिव सोचो पॉजिटिव रहो पॉजिटि को भी समझना चाहिए इन साथ साथ में सिर्फ positive सोचने चाहिए आओगा reality positive दोनों का आपस में मेल होना चाहिए तबी आप सीचों को समझ सकते हो कि इसलिए ignore मत करो युद्ध करो fight करो परवरीश करो पालन मत करो अपने अपने बच्चों की परवरीश करो और परवरीश करनी है तो अपने experience जो भी आपने जीवन में सीखा है वो अपने बच्चों को बताईए जो भी आपने बिजनस की अपने बच्चों को बताईए अपनी गलतियां अपने बच्चों को बताईए अपने जो किया है वो अपने बच्चों को बताईए ताकि वह आने वाले जीवन में आपको देखका या फिर आपकी जो प्रॉब्लम है साइड हंडेड में से दस प्रॉब्लम तो उनके जीवन मे आएगी जो आपकी रिलेटिड हो या फिर आप जैसी ही हो वो उनकी जीवन में आएगी और वो जीवन में जब उसके आएगी तो उसे पता जलेगा कि मैंने इस रास्ते से नहीं इस रास्ते से जाना है और वो जब इस रास्ते से गुजरेंगे तो और तरक्की की और बढ़े इसलिए अपने जीवन में अपने बच्चों की परवरिश करो अपने बच्चों को टाइम दो समय दो ज्यादा पैसा कमाना जरूरी नहीं है सक्सेज का एक और भी मतलब होता है अपनी फैमिली को खुश रखना अपने बच्चों की परवरिश को अच्छा करना ये भी एक हमारी सक्सेज है और अपने बच्चों की परवरिश करना ये सबसे बड़ी सक्सेज है इस दुनिया की सबसे बड़ी सक्सेज जो है अपने बच करता है, आने वाली प्रकर्ती का ये भविष्य तया करता है. आपके आने वाले बच्चों का भविष्य उजिवल करता है इसलिए अपने बच्चों को हमेशा सही संसकार दिए परवरिष्ट कीजिए और वैसे ही अपने business में अपने partners को आपके साथ जो काम कर रहे हैं जो आपके लिए काम कर रहे हैं उनको सही एडविटाइज दीजिए उनको सही रास्ता बताईए वो भूल करते हैं तो उनको सुधरने का मौका दीजिए और आप भी अपने